हे गाइस, इस वीडियो में मैं कवर करूंगा कि ये वीडियो एडिट कैसे हुई है लोकल एंड्रॉयड फ़ोन से। या आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि ऐसी Amazing video के tutorial मैं आपके लिए लाता रहूंगा। So guys, without time wasting start करते हैं इसकी एडिटिंग। गाइस, इस वीडियो में आपको कंप्लीटली डिटेल देने वाला हूँ कि कहाँ पे कौन सा बैकग्राउंड म्यूजिक डालना है और कहाँ पे कौन सा इफेक्ट डालना है। सो गाइस, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, पूरा कंप्लीट देखना, नहीं तो आप डालोगे एडिटिंग में सोना और निकलेगा एक्सपोर्ट होकर आलू। गाइस, सिंपली ओपन करेंगे KineMaster अपने फ़ोन पे, सेलेक्ट करेंगे 16:9 पे और मीडिया पे जाके आप अपना वीडियो टाइमलाइन पे ले आएंगे जो वीडियो हमने शूट किया है। ये वीडियो मैंने अपने मोबाइल से शूट किया है, लेकिन अच्छी क्वालिटी के लिए आप DSLR से भी शूट कर सकते हो, बट आपका कैमरा आपके पोजीशन से बिल्कुल भी नहीं हिलना चाहिए जब तक आपकी शूटिंग कंप्लीट नहीं हो जाती। गाइस, वीडियो में एक बंदा चल के आता है और अपना शर्ट या कोट उतार के नॉर्मली फेंक देता है। फिर वही बंदा अपने दूसरे पोजीशन पर जाके खड़ा हो जाता है। फिर कोई दूसरा बंदा उसके पहले पोजीशन से उसका शर्ट या जैकेट उसी डायरेक्शन और उसी स्पीड में फेंकता है जैसा उसने पहले फेंका था। याद रखना, उसी डायरेक्शन और उसी स्पीड में फेंकना है। और अपनी टाइमलाइन वाले वीडियो में आते हैं और जैसे ही बंदा अपना शर्ट फेंक के वापस आता है वहाँ पे वीडियो को ट्रिम कर लेंगे और उसके आगे जैसे ही दूसरा बंदा उसकी ओर शर्ट फेंकने ही वाला है, जस्ट उसके पहले वीडियो को एक ट्रिम कर लेंगे और बीच का पोर्शन डिलीट कर देंगे जहाँ पे हमने पोजीशन चेंज किया था। फिर जिसमें दूसरा बंदा शर्ट फेंकने के लिए रेडी है उस वीडियो का डुप्लीकेट लेयर ले लेंगे। फिर उस वीडियो को स्लाइड करके दूसरे वीडियो के नीचे ले आएंगे और उसे सेलेक्ट करके स्क्रीन में फिट कर लेंगे और उसकी ओपेसिटी थोड़ी सी कम कर देंगे ताकि उसके पीछे की वीडियो थोड़ी सी दिखाई दे। गाइस, अब हमें इस वीडियो एडिटिंग के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे काम करना है। लेयर वाली वीडियो और उसके ऊपर वाले वीडियो पे शर्ट फेंकने की टाइमिंग को परफेक्ट मैच कराना है। आप इसको जितने अच्छे से मैच कराएंगे वीडियो एडिटिंग उतनी अच्छी होगी। गाइस, लेयर वाली वीडियो को आगे पीछे मूव करके आप अच्छे से वीडियो को मैच करा ले। ये जितने अच्छे से मैच होगा आपकी वीडियो एडिटिंग उतनी अच्छी होगी। ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको आराम से कीजिएगा। गाइस, हमारी दोनों वीडियो मैच हो चुकी है। अब जहाँ से वीडियो मैच हुई है वहाँ से लेयर को थोड़ा सा क्रॉप कर लेंगे कुछ ऐसे। गाइस, क्रॉप करने के बाद लेयर वाली वीडियो की ओपेसिटी 100% कर लेंगे। फिर वीडियो कुछ ऐसी दिखेगी। जैसे ही बंदा शर्ट फेंकता है तो उसके सामने वाली जगह खाली होनी चाहिए, तो लेयर के एक्स्ट्रा पार्ट को आप कट कर दें, वहीं तक रखें जहाँ पे बंदा शर्ट पकड़ने वाला है। गाइस, अभी एडिटिंग कंप्लीट नहीं हुई है। अभी इसमें क्रिएटिव लुक लाने के लिए हमें इसमें बैकग्राउंड म्यूजिक और इफेक्ट डालना है। गाइस, बंदे के आगे आते ही उसका सर क्रॉप हो जा रहा है, इसलिए हम लेयर वाली वीडियो को वहाँ से कट करके उसे थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे। लेयर को वीडियो के साथ मिक्स करने के लिए आप कलर एडजस्टमेंट में जाके उसका कलर बैलेंस करके लेयर को वीडियो के साथ मिक्स कर सकते हो। गाइस, वीडियो को और बेहतरीन बनाने के लिए हम इसमें इफेक्ट ऐड कर सकते हैं। सो लेयर में इफेक्ट के अंदर क्रोमेटिक ग्लिच वाला इफेक्ट आप यूज़ कर सकते हो, ये बहुत ही अच्छा लगेगा।
और इफेक्ट को क्रॉप करके बंदे के दूसरे वाले पोजीशन पे उसे कवर कर दो। और इफेक्ट को तब तक रखो जब बंदे की एंट्री होने वाली होती है और एंट्री होने के जस्ट थोड़ी देर बाद तक। फिर शेयर वाले ऑप्शन पे जाके इसे फुल HD में एक्सपोर्ट कर लो। गाइस अभी वीडियो एडिटिंग कंप्लीट नहीं हुई है, अभी अपनी वीडियो में जान डालना बाकी है। एक्सपोर्ट होने के बाद दोबारा से आपको KineMaster पे जाना है और न्यू प्रोजेक्ट लेना है 16:9 का और अपनी टाइमलाइन पे एक्सपोर्ट की हुई वीडियो को ऐड कर ले। वीडियो को और अच्छा लुक देने के लिए आप उसमें फिल्टर लगा सकते हैं। वीडियो को और सिनेमेटिक लुक देने के लिए आप उसकी स्पीड में चेंज कर सकते हो। जैसे बंदा स्लो मोशन में एंट्री करता है और अचानक से उसकी स्पीड बढ़ जाती है और फिर अचानक से उसकी स्पीड कम हो जाती है। इससे वीडियो को एक अच्छा लुक मिलता है। ऐसा लुक देने के लिए सबसे पहले आप अपनी वीडियो की स्पीड पूरी कम कर दो और जैसे ही बंदा स्लो मोशन में एंट्री करता है वहाँ से वीडियो को स्प्लिट करके बाकी बची वीडियो की स्पीड को थोड़ा सा बढ़ा दो। फिर जैसे ही बंदा थोड़ा सा फास्ट चलता है वहाँ से वीडियो को ट्रिम कर लो और बाकी बचे वीडियो को स्लो कर लो। और ऐसा ही आपको पूरी वीडियो में करना है जहाँ जहाँ पे आपको ऐसा लुक चाहिए। एंड वीडियो के ऊपर जो इफेक्ट ब्लिंक कर रही है उसे ऐड करने के लिए आपको जाना है क्लिप ग्राफिक पे और वहाँ पे आपको अप्लाई कर देना है MVFX। ये इफेक्ट आपको जहाँ तक अच्छा लगे वहाँ तक आप इसे ऐड कर सकते हो। गाइस अब बारी है इसमें बैकग्राउंड म्यूजिक डालने की। मुझे इसके हिसाब से जो म्यूज़िक अच्छा लगा मैंने उसे ऐड कर दिया। आप अपने पसंद से भी कोई सा भी म्यूज़िक ऐड कर सकते हो। अगर आपको मैंने जो म्यूज़िक ऐड किया है वही म्यूज़िक ऐड करना है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। गाइस वीडियो का मज़ा तब आता है जब उसमें बैकग्राउंड म्यूज़िक अच्छा हो। हम इस वीडियो में म्यूज़िक के थ्रू सस्पेंस क्रिएट करेंगे, कुछ ऐसे
Seeing the beauty through the
जैसे बंदा शर्ट फेंकने ही वाला होता है वहाँ पे म्यूज़िक बिल्कुल डाउन हो जाती है, जैसे कि शर्ट ज़मीन पे गिरने वाली हो। इसके लिए हमने जो म्यूज़िक ऐड किया है उसे स्लाइड करके उसी पोजीशन पे लाएंगे जहाँ पे बंदा शर्ट फेंकने वाला है और वहाँ पे उसे ला के ट्रिम कर देंगे। और म्यूज़िक के बीच में थोड़ा सा गैप रखेंगे जब तक दूसरा बंदा वहाँ पे आ नहीं जाता। और जैसे ही बंदा वहाँ पे आता है म्यूज़िक ऑन कर देंगे। जैसे ही बंदा इंटर करता है वहाँ पे एक टेलीपोर्ट वाली साउंड इफेक्ट आती है, वो मैंने खुद ही ऐड किया है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एडिटिंग कंप्लीट होती है। यार यहाँ पे आपको थोड़ा सा भी कुछ सीखने को मिला ना तो यार एक लाइक तो बनता ही है और चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्योंकि ऐसी Amazing video के tutorial मैं आपके लिए लाता रहूँगा। और बेल आइकन प्रेस करना तो भूलना ही मत। गाइस एप्लीकेशन या एडिटिंग में अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मेरे कमेंट कर सकते हैं। Instagram की आईडी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आपको कोई भी क्वेश्चन हो साउंड इफेक्ट से रिलेटेड या फिर कुछ भी आप मेरे को वहाँ पर कॉन्टेक्ट कर सकते हो। Thank you guys.